Hello friends, welcome to our cooking channel Desi Seasoning. आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही यम्मी सा रेसिपी बनाने वाली हूँ। So let's begin. आज हम आप लोगों के लिए एक और ख़ास मोदक की रेसिपी लेके आए हैं। आज हम बनाने वाले हैं fried modak. ये मोदक बाहर से जितना क्रिस्पी होता है, अंदर से उतना ही सॉफ्ट और मीठा होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना वक्त गवाए बनाना स्टार्ट करते हैं fried modak. सबसे पहले एक प्लेट में एक कप मैदा डालेंगे। अब इसमें वन टेबलस्पून घी डाल देंगे। अब हमें मैदा को घी के साथ बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो मिक्स करते टाइम आप दोनों हाथों का यूज़ कीजिएगा और इसे बहुत अच्छी तरह से रगड़ रगड़ के हमें मिक्स करना होगा ताकि घी मैदा में अच्छी तरह से मिल जाए। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक सेमी सॉफ्ट करके आटा गूँथ लेना है। जैसा हम पूरी के लिए आटा या फिर मैदा गूँथते हैं, बिल्कुल उसी तरह का इसका कंसिस्टेंसी रहना चाहिए, ना ज़्यादा सॉफ्ट ना ज़्यादा हार्ड। हमने मैदा को गूँथ लिया है, ये देखिए इसका कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। अब हमें इसे एक गीला कपड़ा से लपेट के आधा घंटा के लिए छोड़ देना है। इस बीच चलिए मोदक का स्टफिंग बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने हाफ कप ग्रेटेड नारियल लिया है, इसे मैंने पैन में डाल दिया। यहाँ पे मैंने हाफ कप चीनी लिया है, लेकिन मैं इसमें पूरा हाफ कप नहीं डाल रही हूँ। हाफ कप से मैं थोड़ा सा कम अमाउंट मैंने चीनी डाला। अब इसे हमें तब तक पकाना है जब तक चीनी पूरी तरह से पिघल ना जाए। चीनी पिघल चुका है। अब हम इसमें डालेंगे two tablespoon mix dry fruits. आप अपने हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हो। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून इलायची का पाउडर, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप ग्रेटेड खोया। अब हमें इसे तब तक पकाना होगा जब तक ये खोया और ये नारियल का मिक्सचर पैन से अलग ना हो जाए। तो इस प्रोसेस को होने में ज़्यादा से ज़्यादा दो मिनट का ही टाइम लगेगा। हमारा स्टफिंग अब बनके बिल्कुल रेडी है। अब इसे एक हम अलग बोल में उतार के अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। आधा घंटा हो चुका है। अब इसका कपड़ा हटा के हमें मैदा को फिर से अच्छी तरह से गूंथ लेना है। अब इसके छोटा छोटा पूरी के साइज़ का गोला बना लेंगे। अब सारे गोले को हाथ से हल्का हल्का चपटा कर लेंगे। अब एक एक गोला लेके इसका एक पूरी के साइज़ का हमें बेल लेना है। तो इसका जो डायमीटर है तीन इंच से ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए।
अब इसके ऊपर थोड़ा सा अमाउंट में स्टफिंग रख देंगे। अब दोनों हाथों से रोटी को पकड़ेंगे और इसे हमें छोटे छोटे इसके प्लीट्स बना लेने हैं। तो प्लीट्स बनाते जाएंगे और इसे चिपकाते जाएंगे। तो हमें थोड़ा थोड़ा करके इसको घुमाना होगा और इसका छोटा छोटा प्लीट्स बनाना होगा। प्लीट्स बनने के बाद हमारा मोदक कुछ इस तरह का दिखेगा। अब हम इसे सील करेंगे। अब मोदक को बहुत ही केयरफुली एक हाथ में ले लेंगे और दूसरे हाथ से इसका जो ओपन हिस्सा है उसे कुछ इस तरह से प्रेस करते करते हमें पॉइंटेड एक शेप दे देना है। तो आपको बहुत अच्छी तरह से इसे प्रेस करना होगा, कोई भी हिस्सा इसका ओपन नहीं रहना चाहिए, वरना फ्राई करते टाइम ये इजीली टूट सकता है। सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए हमें सारे मोदक को शेप दे देना है। हमने सारे मोदक बना लिया है, तो चलिए अब हम इसे फ्राई करते हैं। कढ़ाई में हमने थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में रिफाइन ऑयल को गर्म कर लिया है। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म ना करें, बस थोड़ा सा इसे गर्म कर लेना है। अब बहुत ही केयरफुली हम इसमें मोदक को डाल देंगे। तो मैं एक बैच में फ़िलहाल दो मोदक फ्राई कर रही हूँ। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, मोदक को हमें बिल्कुल लो फ्लेम में घुमा घुमा के फ्राई करना होगा। अगर आप इसे हाई फ्लेम में फ्राई करोगे तो क्या होगा ना, मोदक बाहर से तो फ्राई हो जाएगा बट अंदर से ये बिल्कुल कच्चा रहेगा। तो इसे फ्राई होने में कम से कम तीन से चार मिनट का ही टाइम लगेगा। तो फ्लेम को हमें लो करके ही इसे फ्राई करना होगा। इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। मोदक फ्राई हो चुका है। अब इसका एक्स्ट्रा ऑयल झाड़ के इसे हम एक ड्राई प्लेट में उतार लेंगे। बिल्कुल सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए हम सारे मोदकों को फ्राई कर लेंगे। I hope आपको आज की हमारी ये fried modak की रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह के नए नए रेसिपी वीडियोस की अपडेट आपको हमेशा मिलता रहे। फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ। आज के लिए बस इतना ही। गणपति बप्पा मोरिया।